और सभीश बड़ी खबर लखनव से सामने आ रही है स्वक्त की बड़ी खबर आपको हम बताते हैं लखनव से लखनव से स्वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर स्वतंत्र देव सिंग का नेता वधान परिशत पत से स्तीफा सामने आया है यह बड़ी खबर आपक तो लखनव से फिलाल ये बड़ी खबर सामने आ रही है जहांपर विधान परशुद के नेता पट से उनकी और से स्तीफा दे दिया गया है तो सुतंतर देव सिंग का नेता विधान परशुद के नेता सदन पट से उन्होंने स्तीफा दे दिया है ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं तो लखनव से फिलहाल ये बड़ी खबर सामने आ रहे है चाहाँ पर सुतंत्रदेव सिंग आप काबिनिट में फिलहाल मंत्री रहेंगे लेकिन विधान परिशुत के नेता सदन पत से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है ये बड़ी सुतंत्रदेव सिंग का नेता विधान परिशुत पत से इस्तीफा सामने आया है आम जानकारी लखनव से आपको हम बता दे जहां पर ये स्तीफा सामने आ चुका है और इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं सुतंत्रदेव सिंग का नेता विधान परिशु पर आपको हम लखनोव से बता रहे हैं तो लखनोव से स्वक्त क्या आम जानकारी आपको बता रहे हैं। सुतंत्र देव सिंग का नेता विधान परिशक पत से स्तीफा सामने आ चुका है तो इस वक्त ये आम खबर सामने आ रही है जहां पर विधान परिशक के नेता सदन पत से स्तीफा सुतंत्र देव सिंग सौप दिया है तो सुतंत्र देव सिंग की ओर से स्तीफा सौप दिया है ये आम खबर आपको हम बटा रहे हैं लखनव से है ये बड़ी खबर जापर अब सिर्फ काबिनेट मंत्री रहेंगे सुतंत्र देव से इसके पहले वो नेता विधायन परिशुद थे लेकिन अब इस पत से स्तीफा सौप दिया है विधायन परिशुद के नेता सदन पत से स्तीफा दे दिया है जो आपर सुतन्तर देव सिंग का नीता विधान परिशन पद से स्तीफा और असी खबर पर अधिक अपडेट के लिए लगनाउ से हमारे साथ में विरोशीफ दिनिश्टर पाटी ची एक बार फिर से जोड़ चुके धिनिशी विधान परिशन के नीता सदन पद से स्तीफा कि अब सिर्फ काविनिट मंत्री के तौर पर रहेंगे सुतन तरदेश से जी आपको बतातों कि भार्टी जन्ता पार्टी के संभीधान में है कि एक पद पर ही एक कार्य करता रह सकता है स्वतन देव सिंग लगा कार्व पिछले कई महीने से कड़ेट मंत्री के साथ प्रदेश अध्यक्ष भी थे और नेता विधान परिशत के सदन भी थे ऐसे में भार्टी जन्ता पार्टी में यह नेड़े लिया है और उसी के तहत हो सकता है कि स्वतन देव सिंग ने जो आज इस्तिफ़ दिया है उसी भार्टी जन्ता पार्टी के संभीधान के तहत दिया हो लेकिन तहीं न कहीं इसमें कुछ ऐसा भी लग रहा है कि भारती जन्ता पार्टी में स्वतन देव सिंग को लेकर सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है अभी हाली में उनका अध्यक्षपद का कारेकाल समाप्त हुआ है उससे उन्होंने इस्तिभा दिया है उसके बाद अब अचानक विधान परिशद मेता सदन से उनका इस्तिफा लिया गया अब ये देखने वाली गात होगी हाल ही में ऐसी चर्चा हुए थी कि स्वतन देव सिंग के पर कडर्वने की प्रक्रिया शुरू हो गई है क्योंकि स्वतन देव सिंग्ग को लेकर संगतन में कई तरह के अनबन चल रहे थी ऐसा बताया जा रहा है कि स्वतन देव सिंग कुछ ऐसे काम किये कार्य करता हो और पदा जी चाहड़ी हो ताब जिसको पिजिसदिक्रा को हजम नहीं हो रहा था. वो देखते हुए भी हो सकता है कि शौत्न देव सिंग्ग को स्वातन महा मंंत्री शुनील गंतल से उनकी अनवन्पन चल रही है. बिल्कुल यानी यही सारी वज़ा हैं ये भी कही न कही बड़ी वज़ा हो सकती हैं फलाल पार्टी के भीतर क्या कुछ चल रहा है याने वाला वक्त बताएगा फलाल एकर स्तीफा सामने आ जुका है शुक्रा दरेशिया आपको अमारे साज जोड़ने के लिए और अधक अपडेट तर्शुकों तक पहुशाने के लिए तो विधान परशुत के नेता सदन पत से स्तीफा दे दिया है ये आम खबर आपको बता रहे हैं